हलो इंटल केम्ट आज की वीडियो माईक्रसॉप माइस्क्वल की है और माइस्क्वल के अंदर एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड को दिलीट करने की क्या क्वैरी हो सकते हैं । चलिए यह स्टार्ट करते हैं वीडियो को और समझते हैं यह कैसे पॉसिबल हो सकता है चलिए आईए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले Microsoft Access ओपर रखा है, इसमें दो टेबल्स बनाई है, पहले टेबल का नाम है टेबल 1, फिर टेबल का नाम है टेबल 2, पहले टेबल में आपको दिख रहा है ID, ठीक है, और यहाँ पर दूसरा जो कॉलम है उसमें दिख रहा है आप चलने वाले हैं, ठीक है, अभी क्या करना है, टेबल 2 को क्लोज करना है, टेबल 1 पर आना है, यहाँ से create पर जाना है, जैसे query design पर जाते हैं तो आपको यहाँ पर SQL नजर आएगा, तो बस इसी पर click कर दिएगा, जैसे click करेंगे तो यह इस तरीके से आ जाएगा, अब हमें एक record को delete करना है, single record, जैसे फिर से ध्यान दीजेगा, यहाँ पर ID कहां से शुरू है, तुम से शुरू है, ठीक है, यह 3 है, यह 4 है, किसी एक particular record को delete करना है, किसी एक particular record को, कैसे delete करेंगे, आएगे जानते हैं, यहाँ पर query पर आगए, और यहाँ पर सबसे पहले क्या यहाँ पर सबसे पहले लिख दीजिएगा, delete, ठीक है, delete command चलाईएगा, delete, ठीक है, जो delete है, उसको चलाईएगा, यहाँ लिखेगा, delete, ठीक है, delete लिख दिया, और delete लिखने के बाद क्या करना है, आपको जैसे delete लिखेंगे, delete लिखने के बाद कहां से delete करना है, वो दे दीज और जहां पर condition क्या है तो यहां पर वे स्कीण ही कंडिशन क्या है ऐी हैğ इक्ट या अब नंबर न की बात आती है तो उसमें बात बहने की ज़र्फ है vom ठीक है अब यह इतना हो जाने के बाद बस आपका काम हो गया है अब यहां से चलेंगे क्वेरी डिजाइन को और यहां से इसको सिर्फ रण करवाएंगे जैसे रण करवाने जाएंगे तो यह क्या लिखा हुआ आपको दो वाला रिकॉरड्ड जो उपर दो दिखाई पढ़ा था वो वाला रिकॉर्ड दही नदर आएक देख सकते है न तो इस तरीके से पर्टिकुलर एक रिकॉरड पो डिलीट करना हो तो डिलीट कर सकते हैं आसान है ठीक है और अगर फिर भी कोई von fusion होती हुँ तो आप मुझे comment box में comment करके पुछ लिजेगा ठीक है? ओके? ठेंक यू